इन दौर की विधान सभा एक से भाजपा प्रत्याशी बनाये गए केलाश विजे वर्गे ने नागदा में पार्टी कारी कर्दाओं के बीच होकार भरी उन्होंने खा के चुनाव लड़ने की इच्छा नहीं थी लेकिन पार्टी के आदेश पर मैदान में उत्रहें तो कम से पचास हजार वोटों से जीतेंगे दरशल नागदा खाचरोद विधान सभास एक बीजेपी ने डॉक्टर तीज भादुर सिंग चोहान को जिकर दिया है जिसके चलते पूर विधाद दिलिप सिंग शेखावत ने मोशा खोल दिया है नागदा और खाचरोद में लगातार डॉक्टर चोहान को लेकर विरोध देखने को मिल रहा है इसी बीच विजेवर्गिये कारी करताओं को जीत का पार पड़ाने आये थे इधर क्यलाश वुजेवर्गिये के इस बयान पर कॉंग्रेस ने भी पलक्टवार गिया है कॉंग्रेस के नेता प्रतिपक शुरभी राय ने कहा कि 18 साल की सरकार में बीजेपी के नेता सोयम को भगवान समझने लगे है जनता से वोट लेने के लिए उनके बीच में जाना होता है और जो जनता के बीच में जाएगा जनता उसी को चुनेगी उन्होंने यह भी कहा कि क्यलाश वुजेवर्गी की ऐसी बातों से उन्हें 51,000 तो क्या 500 वोट भी नहीं मिलेंगी यह तो बड़ी एहंकार की बात है और मेरा ऐसा मानना यह किलाश वुजेवर्गी नहीं मद्य परदेशु के अपितु अधिकतर नेता अपने आपको यह भगवान समझ चुके पर जब तक जनता के दरबार में जनता की देली पे आप वोट मागने उनका आश्रिवा लेने जाओगे जब तक आपको कौन वोट देगा दो हजार अठारा में हम लोगों ने इनको धूल चटाई थी और यह सडकों पर आगे थे पर विधायकों को 50-50 क्रोड़ों पर देकर के खरीद के यह वापस सत्ता में काभी जुए और यह के देना कि मैं 51,000 वोट से जितुआ बचंद है तो 500 वोट भी रंता देने को तयार नहीं होगी इनको